Hello everyone, I hope आप सभी मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। तो welcome to my new video Mana and mom channel में आपका स्वागत है। आप देख सकते हो ये है सुबह की वीडियो और कितना अच्छा मौसम हो रहा है, कितना नीट एंड क्लीन, साफ़ सफाई, ग्रीनरी है घर पे। बहुत ज़्यादा भाई हवा चलती है तो फिर देखो ये छोटी छोटी मैंगो हैं वो सारी टूट के नीचे गिर रही हैं। ये चीकू हैं, चीकू भी बहुत ज़्यादा नीचे गिरते हैं, बहुत ही ज़्यादा नीचे गिरते हैं क्योंकि इनका सारा बैलेंस बेचारों का बिगड़ जाता है और ये सारे नीचे आ जाते हैं। और मेरे को इनको देख के बहुत दुख होता है। अब इन छोटी छोटी आम्बियों का तो कुछ हो भी नहीं सकता क्योंकि इनका भी अचार भी नहीं डलता तो ये वेस्ट होती है। हाँ ये है कि चटनी वगैरह बना सकते हैं, खा सकते हैं, अच्छी भी लगती है। वैसे मुझे तो बहुत अच्छी लगती है मैंगो की।
मुझे भी अच्छी लगती है।
हाँ तो ये शशवी भी कह रही है मुझे भी अच्छी लगती है कि चटनी इसकी बहुत अच्छी लगती है, बट ये एकदम कच्ची खा रही थी तो मम्मी बोल रहे थे इसको प्लीज़ कच्ची मत खा, तो मैं इनको उठा रही थी क्योंकि यहाँ पे ये सब अच्छे वाली मैंगो पड़ी हुई थी, तो मैं क्या चलो उठा के इनको सारी को अंदर रख देती हूँ। तो ये मैंने सारी उठाई और अंदर रख दी थी। थोड़ी थोड़ी बड़े वाली भी थी इसमें, थोड़ी छोटे वाली भी थी, तो मैं कहा जैसे मम्मा करेगी ऐसे कर लेगी। तो सारी उठा के मैंने बाग में से नीचे से इसमें से पेड़ से रख दी थी। तो भाई हमारी हो रही थी कहीं जाने की तैयारी और ये सारा सामान हमने देख लो कैसे कट करके रखा हुआ है, पूरी है, ये है, वो है, और सूखे आलू भी बनाए हुए थे तो पूरी भी बन रही थी।
देखो ये मम्मा की।
तो पूरी और माना देखो सो रही है, इतना एसी चल रहा है इस पर। ये बस ना पता बहुत ज़्यादा शरारती होती है, ये लेट से सोती है और फिर सुबह भी लेट से उठती है, स्कूल जाती है तो अपना उठ ही जाती है। थोड़ा सा मैंने भी अपना नहा धो के मैंने हेड वॉश किया था और फिर हम लोग जा रहे थे अपनी हमारी मन्नत कंप्लीट हुई थी, तो वो आप भी आप वीडियो में आगे आगे देखते रहोगे हम लोग कहाँ जा रहे हैं। पहुँचते ही भाई मैं आज मेरा कोई खुशी का ठिकाना नहीं था क्योंकि मेरे को बहुत खुशी हो रही थी, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था कि जिस जगह मैं इतने सालों से नहीं गई अब हम जा रहे हैं। और वो साथ में थे, साथ में भाभी थे, दूसरे वाले भाभी थे, यश, कन्नू, आराधना, भानु दीदी मना कर रहे थे कि मुझे नहीं जाना है, तुम लोग जाओ और माथा टेकाओ। फिर ऐसे भी अच्छा नहीं लगता, हम सब लोग जा रहे थे और फिर ये घर पे रहते। मैं कहा चलो कोई बात नहीं, आपको तो गाड़ी में बैठना ही है, बैठे रहना आप, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, आराम से हम भी दर्शन कर आते हैं और आप भी कर आना, क्योंकि हमारा तो कोई प्लान नहीं था जाने का, बट लेकिन साथ में मासी जी का बेटा है वो साथ जा रहे थे, तो हमने सोचा चलो हम भी चलते हैं, उनकी भी मुराद पूरी हुई है तो हमारी भी मुराद पूरी हुई थी, तो चलो मैं क्या हम भी साथ में ही चले जाते हैं। तो भानु दीदी का तो वैसे मन नहीं था उनका, क्योंकि पेट में इन्फेक्शन हो रहा है ना, तो वो कह रहे थे कि ना मुझे कुछ खाना है और वैसे भी मैं सफ़र में थोड़ी परेशान हो जाऊंगी, तो इसलिए फिर मैंने बोला मैं क्या चलो कोई बात नहीं, जब हम जा रहे हैं तो आप भी साथ में ही।
साथ में ही चलना। तो वो भी कह रहे थे कि ठीक है चलो फिर बैठना। ये मेरा सामान था सारा सुबह का दोपहर का हमने इकट्ठा ही रख लिया था अपना, कि मैं क्या चलो फिर रास्ते में अगर बाहर का खाएंगे तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगी। फाइनली भी अभी भाई इसको छेड़ रहा था तो हम चल दिए थे। भाई भाभी बहुत खुश हो रही थी, वो सोच रहे थे कि मेरी तो कोई खुशी का ठिकाना ही नहीं है, क्योंकि चलो आज हम भी पहली बार दर्शन करेंगे, उन्होंने भी पहली बार दर्शन किए थे। और साथ में थे मम्मी, हमेशा मम्मी बाहर जाते हैं तो हमेशा मंदिर में माथा टेक के ही जाते हैं, उनको बहुत अच्छा लगता है माथा टेकना। वो कहते हैं कि जब भी मैं घर से निकलती हूँ बिना पूजा करे मैं निकल ही नहीं सकती, तो ये बहुत अच्छी बात है। और वैसे भी वो बहुत पूजा पाठ करते हैं। तो फाइनली हम घर से निकल चुके थे, वो ताई जी बैठे थे, वो घर की थोड़ा साफ़ सफाई करा देते हैं, साथ में मिलकर हेल्प कर देते हैं। भाभी बैठे हुए थे सारे गाड़ी में, मम्मी हम तीनों बीच में थे, भानु दीदी आगे बैठे हुए थे क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है और थोड़ा भीड़ भी लगती है, इसलिए तो वो आगे बैठे थे। कन्नू बैठा था और ये भाई था मासी जी का बेटा चिंके। तो भाई सुबह का टाइम होता है, गुड वाइब्स आती हैं, सब अच्छे अच्छे लोग मिलते हैं। और सुबह का टाइम था तो हम सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग आप देख सकते हो ऑन the way थे। अभी ठंड भी अच्छे वाली थी क्योंकि अभी इतनी धूप भी नहीं थी। और अभी हम बस थोड़े टाइम बाद पहुंचने ही वाले थे अपना, बस थोड़े आसपास ही लग चुके थे। अगर सुबह का टाइम होता है ना तो बहुत अच्छा लगता है सुबह के टाइम पे। तो अभी खाना खाना था तो किसी जगह हमने ढाबे पे रोक लिया था क्योंकि बच्चे जिद कर रहे थे और बच्चे वैसे भी अर्ली मॉर्निंग जब उठ जाते हैं तो उनको नींद आती है रास्ते में और खाने के लिए भी कुछ ना कुछ चाहिए होता है। तो अभी हम ढाबे पे रुक गए थे तो हम खाना खाने की तैयारी में थे। मैं क्या चलो भाई कुछ तो खा लो, क्योंकि इतनी सुबह सुबह कुछ खा के भी नहीं चला जाता। नहा धो के अच्छे से हम रेडी हो गए थे। यहाँ बच्चे थे, बच्चे घूम रहे थे, उनको थोड़ा फ्री सा लग रहा था क्योंकि इतने टाइम से हम गाड़ी में ही बैठे थे। ये तो अच्छी बात है कि सुबह के टाइम से इतना ट्रैफिक ही नहीं होता। मैं, भानु दीदी और मैं इधर बैठे हुए थे, मेरा फ़ोन भूल गई थी तो मेरा पर्स इधर ही रख दिया था, ममता ने गाड़ी से लेके आए थे। और ये थी महादेव की मूर्ति, रास्ते में इतनी अच्छी लग रही थी। बच्चे कह रहे थे ओ my God कितनी बड़ी मूर्ति है महादेव की। तो इनके भी दर्शन हो गए थे भाई, हम तो निहाल हो गए थे। अभी फाइनली बस पहुंचने वाले हैं हम और फाइनली हम पहुंच गए हैं जहां हमें पहुंचना था। तो सभी कमेंट सेक्शन बॉक्स में ज़रूर बताना कौन कौन आया हुआ है और किस किस को यहाँ अच्छा लगता है। भाई मुझे तो बहुत अच्छा लगा है, बहुत पीस ऑफ माइंड है। मेरा तो मन करता है कि मैं वहीं रह जाऊं बस सब कुछ छोड़ छाड़ के, क्योंकि जो साईं लाडी जी की वहाँ पे हमारी वो दरगाह है, जो उनका वहाँ पे दर्शन करने का है, वही मेरा तो मन ये था कि मैं जाऊँ ही ना वहाँ से। और थोड़ा देखो कितना अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। वो सामने हमारी दरगाह का दरवाज़ा था भी, हम जहाँ से हमने जाना था। सभी लोग थे अपना, सबकी मुराद पूरी होती है, सब लोग आते हैं। यहाँ तक कि बड़े-बड़े लोग भी बहुत दूर-दूर से यहाँ पे आते हैं, क्योंकि यहाँ का जो एक नज़ारा है वो अलग ही है। भाई मुझे तो लगा है सभी का अपना अपना नज़रिया है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा है। और यहाँ सबसे बड़ी बात यह है कि दिमाग को बहुत शांति मिली है अच्छा लगा है। मम्मी थी, आराधना थी, सारे बच्चे साथ साथ ही थे हमारे। सबने अच्छे से माथा टेका और हमने यहाँ से प्रसाद लिया। अंदर वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड था, बट फिर भी मैंने बनाई, थोड़ी सी बनाई, ज़्यादा नहीं बनाई। और हमने यहाँ की वीडियो थोड़ी फ़ोन कैमरा सब कुछ अंदर कुछ भी नहीं ले जाना अलाउड नहीं था। तो भाई हमें क्या क्या मिला था, वहाँ से मिले थे खिलौने और वो खिलौने थे क्या एरोप्लेन था, आराधना को गुल्लक मिला, सबको मिला और हम सबने बहुत इंजॉय किया। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ऐसे ही वीडियो को एंजॉय करते रहिए और अपना ढेर सारा प्यार देते रहिए। तो बहुत अच्छा सफ़र रहा है वह गुड जर्नी हमारी रही है।